त्रिपुरा में विधान सभा चुनावों का अलान अगले साल की शिरुवात में हो जाएगा। चुनाव को लेकर तयारियां तेज हो गई है। बीजेपी पहली बार त्रिपुरा की सत्ता में आई उसके लिए सरकार बचाने की सबसे बड़ी चुनावती है। तो ये राज लंबे समय से वामदलों का किला रहा है। ऐसे में वामदल एक बार फिर सत्ता में वापसी की ताकत लगा रहे हैं। लेकिन उन्हें डर ये लग रहा है कि चुनाव निश्पक्ष हो पाएंगे। त्रिपुरा में बीजेपी की सरकार है। 2018 में बीजेपी ने लेफ्ट को हरा कर राज जिमिस सरकार बनाई थी और अब लेफ्ट अपनी हार का बदला लेने की तैयारी में है। त्रिपुरा को लेफ्ट का किला माना जाता रहा है चुनाव दो महीने में ही होने हैं। इसलिए लेफ्ट ने अपनी पूरी ताकत चुनाव प्रचार में लगा दी है। दक्षिन त्रिपुरा की एक रैली में उन्होंने पार्टी कारिकरताओं से भी कहा कि सभी संगठित रहें। जिससे वोटर चुनावों में स्वतंतर रूप से अपने लोकतांतरिक अधिकार का इस्तमाल कर सकें। जो लोक स्वतंतरों निस्पक्ष चुनाव को रोकने की कोशिश करें, उनका डट कर मुकाबला करें। दरसल मानिक सरकार को इस बात का डर लग रहा है कि विधानसभा चुनावों में मतदाताओं को वोट डालने से रोका जा सकता है। और वोटिंग 8 से 10 प्रतिशत कम हो सकती है।